राधे राधे भारत माता की मैं ब्रदक्षेत्र के सभी देवी देवताओं को स्रद्धा पुर्वक प्रणाम करता हूँ मैं आज आपके पास विशेष रुप से आया हूँ मैं पहले भी आता हूँ आता रहा हूँ जहां जहां पहुंच सकता हूँ पहुंचता हूँ लेकिन पहले जब मैं आता था तो कुछ देने के लिए आता था कुछ ले करके आता था को योजना लेकर के आता था किसी के उद्गाटन के लिए आता था लेकिन आज मैं आप से देने के लिए नहीं मांगने के लिए आया हूँ मैं आप से विक्सीद भारत के लिए आशिरवाद मांगने के लिए आया हूँ आप मुझे बताईए अगर भारत विक्सीद होता है तो आपका भला होगा कि नहीं होगा भारत विक्सीद होता है तो आपके परिवार का भला होगा कि नहीं होगा भारत विक्सीद होगा तो आपके बच्चों का भला होगा कि नहीं होगा और इसलिए भी देश एक जुड़ होकर कह रहा है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार साथियों भारत की बढ़ती हुई शक्ति कुछ ताकतों को पसंद नहीं आती है अब जैसे यहाँ defense corridor बन रहा है यह देश की सेना के लिए आत्मन निर्फर बनने के लिए दुनिया में निर्यात के लिए गातक अस्त्र और सस्त्र बनेंगे लेकिन दुनिया भर में जो हथियारों के दलाल है जो पुरानी सरकारों हैं गूस देकर के अपना काम करा लेने के expert हो गए थे और पुरानी सरकारों में बैटे हुए लोगों को भी कि यह मलाइक खाने को मिलती थी उनको भी मज़ा आता था ऐसे सारे लोग अम्मोदी जब सस्त्रों को यहां बनाने की बात करता है देश को आत्मनिर भर बनाने की बात करता है तो बोखला गये हैं बहुत नाराज है वो नहीं चाहते कि भारत की सेना आत्मनिर्भर बने इसलिए वो मोदी के बिरोत एक जुट हो गए है इन ताकतों को रोकेने के लिए देश के उजवल भविष्च के लिए देश की सुरक्षा के लिए फिर एक मार फिर एक बार बीजेपी एंडिये सरकार लाना बहुत आवशक है भाई और बहनों मोदी की गारंटी सबका साथ सबका विकास की है लेकिन सपा कॉंग्रेस के इंडी गड़बंदन के लिए देश से भी पहले उनका वोट बैंक और उनके लिए उनका वोट बैंक खास है हमारा दस साल का ट्रेक रिकॉर्ड हो या फिर भाजपा का संकल्प पत्रा हम जोड दे रहे हैं सेचुरेशन पर कल्यान कारी योजनाओं का लाब सबको मिले पूरा लाब मिले बिना बिचोलियों को मिले बिना रिश्वत को मिले और जो हकदार है उस हकदार को अवश्य मिले ये भाजपा का सेचुरेशन मोडल है क्योंकि जहां सेचुरेशन होता है वहां सभी हकदार को उसका हक मिलता है हमारा सेकुलरिजम भी वही है कि बिना भेदभाव के लिए जो भी योजनाजिस के लिए बने बिना धर्म जाती भेदभाव सबको मिलना चाहिए सच्चा सामाजिक न्याई भी यही है जब आप बिना भेदभाव बिना अपने पराए बिना रिश्वत खोरी सबका हक पुरा करते हैं तो इससे बड़ा सामाजिक न्याई क्या हो सकता है और आपने देखा होगा फ्री राशन हो मुप्त इलाज हो पक्का घर हो तॉयलेट बनाना हो नल से जल देना हो यह सारे लाब हर लाभार्थी को मिले बिना बेदभाव को मिले यह मोदी की गारंटी है अच्छा मेरा एक काम करोगे करोगे हैं सब लोग अगर हाथ उपर कर बताओगे तो मैं बताओंगा करोगे हैं पक्का करोगे हैं देखिए मैं दिन रात मेहनत तो करता हूं और यहां उत्तर प्रदेश में मेरी हर योजना को नीचे ले जाने में योगी जी भी रात दिन मेहनत करते हैं उनकी पूरी सरकार मेहनत करती हैं फिर भी जब आप गाउं में जाएंगे इलाके में जाएंगे सोसाइटी में जाएंगे हो सकता हैं दो चार दो चार लोग ऐसे मिल जाएं जिनको अब तक ये योजना नहीं पहुँची है तो मेरा एक काम करेंगे जिनकी योजना नहीं पहुँची है उनकी सुची बनाना और उनको कहना कि मोदी जिने आगरा में आये थे गारंटी दी है कि जिनका बाकी रह गया है तीसरे टम में उसका भी पुरा हो जाएगा यह बता देंगे और आप देखिए मेरे लिए तो आप सभी मोदी ही है और इसलिए मेरी गारंटी आपके माध्यम से जुरूर पहुंचेगी सांथियों जम एक के बाद एक गरीब के ससक्ति करन के हम काम कर रहे हैं गरीब को गरीबी को परास्त कर ले गले मजबूत कर रहे हैं एक ऐसा मोडल है जिस मोडल की आज दुनिया के लोग तर्चा कर रहे हैं क्योंकि हमने जो रास्ता अपनाया है हमने जो मोडल अपनाया है उससे आज देश में 25 करोर देशवासी जो गरीबी की जिन्दगी जीते थे वो गरीबी से बहार निकले हैं साथियों मोडी हमारे देश में हमने तुष्टी करन की राजनिती बहुत देखी है तुष्टी करन की राजनिती ने के देश को तुकडे तुकडों में बांटके रख दिया है तुष्टी करन की राजनिती ने सच्चे वर इमान दारों के हक को डुबोया है और इसलिए अब मोडी तुष्टी करन को समाप्त करके संतुष्टी करन की और आगे बढ़ रहा है हमारा रास्ता तुष्टी करन का नहीं है हमारा रास्ता संतुष्टी करन का है सबका साथ सबका विकास ये मंत्र भी उसी तुष्टी करण का महामार्ग है लेकिन सपा कॉंगरिस का इंडी गणबंदन गोर तुष्टी करण में जुटा है चोबिस के चुनाव में कॉंगरिस ने जो मैनिफेस्टो जारी किया है उस पर शत्प्रतिशत और ये मैंने पहले ही दिन कहां था आज नहीं कह रहा हूँ कॉंगरिस के इसमार के मैनिफेस्टो पर शत्प्रतिशत मुस्लिम लिक का थप्पा लगा हुआ है मुस्लिम लिक की छाप है कॉंगरिस का पूरा मैनिफेस्टो सरफ भोट बैंक को मजबूत करने के लिए समर्पित है हमारा मैनिफेस्टो देश को मजबूत करने के लिए समर्पित है साथियों आजादी के बात से ही ये स्पस्ट हो गया है कि भारत में धर्म के आधार पर कभी भी आरक्षण नहीं दिया जाएगा ये संविदान सभा में चर्चा करने के बात तै हुआ है संविदान सभा में जो चर्चा हुई थी जिसको बाबा साब आमबेड करने लिखा था बाबा साब आमबेड करकी इच्छा थी यही संविदान की मुल भावना है यही सामाजिक न्याय है कि भारत में धर्म के आधार पर भारत का संविदान आरक्षण की सहमती नहीं देता है लेकिन कॉंग्रेट एक ऐसी पार्टी है जो आए दिन बाबा साहब का अपमान करती है संविदान का अपमान करती है और सामाजिक न्याय की तो दज्जियां उड़ा देती है लीरे लीरे उड़ा देती है इसी कॉंग्रेटें कभी करनाटका में कभी आंदर प्रदेश में कभी अपने गोष्णा पत्र में बार बार धर्म के आधार पर आरक्षण की वकालत की देश का संविदान देश की अधालतें कॉंग्रेस को ऐसा करने से बार बार मना कर चुकी है उनकी हर बात को देश के नयाई पालिका ने ठुकरा दिया है और इसलिए अब कॉंग्रेस ने पिछले दरवा जैसे खेल खेलना चुरू किया है SC, ST, OBC के आँख में धूल जोग करके पाप करने के रास्ते बनाने का काम किया है अब कॉंग्रेस ने ठान लिया है कि वो धर्म के आधार पर रिजर्वेशन लाग कर रहेगी और इसके लिए कॉंग्रेस ने तरीका निकाला है जो OBC का कोटा है 27% का जो OBC का कोटा है क्योंकि मैं भी उस समाज चाहता हूँ इसलिए मुझे उसकी पूरी बराबर जानकारी है यह जो 27% आरक्षन का कोटा है अब उन्होंने तहे किया है कि उसमें से कुछ चोरी कर लिया जाए 27% में से चोरी कर लिया जाए छीन लिया जाए चुपचाप छीन लिया जाए और धर्म के आधार पर आरक्षन दे दिया जाए क्या आपको यह मंजूर है यह आप सहन कर सकते हैं यह आप स्विकार कर सकते हैं देखिए करनाटका ने क्या किया करनाटका ने वहां की इस कॉंग्रेस की सरकार ने रातो रात करनाटका में जितनी भी मुस्लिम जातिया है चोटी मोटी धनी पड़ीली की सब सभी जातियों को रातो रात एक कागज पे थपा मार कर उनको ओबीसी बना दिया रातो रात और उनको कह दिया कि यह जो 27 परसंट है ना अब आप उसके मालिक हो जाओ लूट लो ओबीसी के हक पर डाका डाला है यह डाका है कि नहीं है यह डाका है कि नहीं है जरा पुरी ताकत से बताईए भई यह डाका है कि नहीं है जरा इजर से माता है बहने बताईए डाका है कि नहीं है कॉंग्रेस का इवरादा यूपी में भी यही खेल खेलने का है यही कारणामा दोराना है देश में जहां जहां मोकाम मिले यह पिछले दिरवाजे से चोरी छिपी से OBC का हक लूट लेना, SC का हक लूट लेना, ST का लूट लेना और उनको दे देना और इसमें उसे समाजवादी पार्टी का पुरा साथ मिल रहा है, आप याद कीजिए, 2012 में उत्तर प्रदेश विदान सभा चुनाव से ठीक पहले कॉंग्रेस की केंद्र सरकार ने तब भी ऐसी ही कोशिश की थी, इन्होंने OBC के आरक्षन का एक हिस्सा धर्म के आधार पर माइनॉरिटी को देने का फैसला किया था लेकिन तब ये अपने इरादों में सफल नहीं हुए, यूपी के लोगों को और विशेश कर OBC समुदाई को कॉंग्रेस और सपा का ये खतरना खेल, कॉंग्रेस और सपा का ये खतरना खेल ये मेरे OBC भाईयों बेहनों को समझना पड़ेगा दलीतों को, वंचीतों को, पीछणों को ये सपा कॉंग्रेस का खेल समझना पड़ेगा यहां यूपी में हमारे कुर्मे, मौरिया, कुश्वाहा, यादव, जाट, गुजर, राजबर, तेली, पाल ऐसी अनेक OBC जातियों है, उनका हक है, बारत के सम्विदान के अनुसार हक है तो इन से स्चिनकार समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस अपने चहेते वोट बैंक को देना चाहते हैं समाजवादी पार्टी अपने वोट बैंक की खातिर यादवों पिछडों से ही सबसे बड़ा विश्वास गात कर रही है तुष्टी करन में डूबी समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस दोनों की एक ही प्रकार की सोच है और यहां उत्तरपदेश में जो दो लड़कों में दोस्ती है ना इसका भी आधार यह तुष्टी करन की राजनिती ही है दोनों मिलकर भाशन में तो ओबी सी ओबी सी करते हैं और पिछले दरवाजे से ओबी सी का हग छिनकर अपने वोट बैंक को मजबूत करने के लिए देना चाहते हैं आप मुझे बताईए क्या आप जरा मैं आप सबसे सुनना चाहता हूँ क्या आप कॉंग्रेस सपा को ये पाप करने देंगे ये बेइमानी करने देंगे ये आपके अधिकार को लूटने देंगे बाई और बैनो योगी जी के मुख्य मंत्री बनने से पहले यहाँ इंडी गड़ बंदन वालों का नारा क्या होता था आप भूल गए होंगे क्योंकि योगी जी के राज में ऐसा होता नहीं है इसलिए आप भूल गए हो मैं जरह याद कराना चाहता हूँ उस समय नारा क्या था जो जमिन सरकारी है जो जमिन सरकारी है वो जमिन हमारी है ठाक नहीं था ऐसा नारा ऐसा नारा लगता था कर नहीं लगता था और लखनव में जो बैटी दिन सरकार बोट बेंक वाली सरकार उनका अशिरवाद रहता था ये योगी जी की सरकार आई तो ऐसे लोगों को सही जग़ पर पहुंचाया लेकिन साथियों अब कॉंगरेश और इंडी गड़बंदन वालों का नया प्लान सामने आया है और ये नया प्लान क्या है ये याद रखेंगे आप लोग गर-गर पहुंचायेंगे नया प्लान जड़ा इधर से आवाज आए पहुंचायेंगे पीस्टे से आवाज आए पहुंचायेंगे जो दूर दूर है वो भी जड़ा बताए पहुंचायेंगे इनका जो नया प्लान है याद रखना कॉंग्रेस की लूट जिन्दगी के साथ भी जिन्दगी के बाद भी अब बोलेंगे आप लोग कॉंग्रेस की लूट जिन्दगी के और कॉंग्रेस की लूट जिन्दगी के बाद भी जिन्दगी के कॉंग्रेस के लोग कहते हैं बार बार कह रहे हैं और बड़े खुश मिजाज हो करके कह रहे हैं जैसे उन्होंने बहुत बड़ा तीर मार लिया वो कहते हैं अब आपकी सबकी संपत्ति की जाच होगी एक्सरे कॉंग्रेस के साजादे की एक्सरे मशीन अब बेहनों बेटियों की अलमारियों में पहुँचेगी साजादे की एक्सरे मशीन लोकर में पहुचेगी अरे किसी करीब माने कुछ अपनी बेटी के लिए बचा करके रख करके जवार बाजरे के डिब्बे में रखा है न तो उनकी एक्सरे महां भी पहुचेगी इन्होंने मंगल सुत्र दबा के रखा है तो वहां भी इनकी एक्सरे पहुचेगी और थोड़ा बहुत जेहर गहना जो रखा होगा ये सपा कॉंग्रेस की सरकार आई तो उस पर डाकार डालेगी कब जा करेगी ये उन्होंने गोस्रा की है ये मैं नहीं कह रहा हूँ उनके बड़े-बड़े दिग्ज़ कह रहे है खुद साजादे कह रहे है क्या आप हमारी माता बेहने जरा मुझे बताइए आपके पास जो स्त्री धन है क्या ये आप किसी को लेने देंगे किसी सरकार को लेने देंगे देश की कोई माता बेहना लेने देगी अरे सर कटवा देगी लेकिन वो कभी नहीं देगी ये इनको मालूम नहीं है साथियों आप से आपकी संपत्ती छीनने की कॉंग्रेस और इंडी गड़बंदन की योजना सिर्फ इतने पर नहीं रुकती है अब कॉंग्रेस सपावाले इंडी गड़बंदन का कहना है कि वो आपकी विरासत पर भी लूट करेंगे आपकी विरासत का मतलब है दादा दादी ने जो मेहनत करके बचा के बेटे को दिया है आपके पिता ने मेहनत करके कुछ बचा करके आपके लिए रखा है जिस दिन वो नहीं रहेंगे तो फिर इंडी गड़बंदन कॉंगरिस गड़बंदन ने गोश्रा की है कि वो आपके परिवार के लोगों को मिलने से पहले 55% आदे से जादा सरकार उस पर कबजा कर लेगी बाकी बचा वो आपके नसीब में आएगा बताईए आपके माता पिता की मेहनत को आप लूटने देंगे क्या यानि आज जो संपती आप आने वाली पीडियों के लिए जोड रहे हैं आपके बाद उस पर भी ये लोग आदे से जादा टैक्स लगा करके लूटना चाहते हैं अब मैं समझाता हूँ मान लिजिए आपने अपने बच्चों के लिए चार कमरे का घर बनाया है तो आपके बाद सिर्फ दो कमरे आपके संतान को मिलेंगे दो कमरे कॉंग्रेस सपा की जो सरकार बनेगी वो सरफकार उसको हड़प कर लेगी मान लिजिए आपके पाद दस भीगा खेत है तो पाँच भीगा ही आपके बच्चों को मिलेगा बाकी कॉंग्रेस सपा की जो सरकार है वो हड़प कर लेगी आप अपनी संपत्ति क्या कॉंग्रेस सपा के ब्रस्ट पंजे के हाथ में जाने देंगे जरा पूरी ताकते बनाईए मुद्दा बड़ा घंबीर बनता जा रहा है जाने देंगे आपको गुशा आ रहा है और नहीं आ रहा है साथ क्यों SC, ST, OBC के हग पर डाका डालने और बेहनों के मंगल सुत्र पर नजर डालने से पहले जरा इंडी गड़ मतने वालों ये दिवार पर लखा हुआ पड़लो और कान खोल कर सुन लो जब तक मोदी जिन्दा है ऐसा कोई भी पाप करने से पहले आपको मोदी से निपटना पड़ेगा हमारा संकल्प है जो प्रस्टाचारी है उनकी जाच होगी जुनोंने गरीबों को लूटा है वो लूट का पैसा गरीबों को वापस मिलेगा यह जो प्रस्टाचारी है इनके पास जो लूट का पैसा है निकल रहा है जो बंगले गाड़िया जपत हो रही है यह जनता को कैसे लोटाया जाए इस पर मोदी तेजी से काम कर रहा है रास्ता खोज रहा है यह माताओं बेहनों की बचत्पन नजर घड़ाए हुए है लेकिन मोदी माताओं बेहनों को संपत्ति का हगदार बनाने में मैं आपका चोकिदार बनके खड़ा हूँ बीते दस वर्सों में मोदी ने चार करोड पक्के घर बनाए है इन में से तीन करोड चे अधिक पक्के घर माताओं बेहनों के नाम मिले हैं यह मेरी माताओं बेहनों की ताकत है मोदी ने बेहनों के जनदन बेंक खाते खुलवाए ताकि सरकारी लाप का सीधा पैसा गर की माता बेहन के खाते में जाए और अब मोदी की गारंटी है कि तीन करोड बेहनों को आंकड़ा याद रखिये तीन करोड बेहनों को लखपती दिदी बनाया जाएगा आज देश का युवाँ आत्मविश्वाद से भरा हुआ है आशावान है सामर्थवान है कर्तुत्वान है और मुझे मेरे देश के युवाँ पर नाज है मैं दुनिया में जाता हूँ ना तो मैं मुझे लोग पूरते हैं बोदी जी इतने बड़े-बड़े काम, इतने बड़े-बड़े सपने, मैंने का है इस सपनों की ताकत मुझे मेरे देश के नवजवानों से मिलती है, उनके सामर्थ से मिलती है। सहायता का लिए मुद्रा लोन है, स्कील इन्डिया मिशन है, स्टेंड़ इन्डिया मिशन है, हमारी नोकरियों में गेर जरूरी इंटर्यू खत्म कर दिये। हमने स्थानिय भासाओं में परिक्षाओं का प्रावधान किया, हमने सरकारी व्यवत्ताओं को फेसलेस बना दिया। साथियों, दूसरी तरफ कॉंग्रेस है, जिसने आजादी के बाद से ही भाई भती जावात को बढ़ाया, युवाओं की छमता को बरबाद किया, अभी इसका ताजा प्रमान मिला है, आप जड़ा सुनिये और लोगों को बताईये, साथ आज आपने अख़बारों में भी पढ़ाओगा, ताजा प्रमान मिला है, हमारे पढ़ोस में, राजस्थान में, वहाँ कॉंग्रेस की सरकार थी, कॉंग्रेस के अपने लोगों ने, कॉंग्रेस के मुख्यमंत्री के करीबी ने कल एक बड़ा चौकाने वाला खुलासा किया है, और सारवजनी ग्रुप से किया है, और अभी तक कॉंग्रे के मुँपर ताले लगे हुए हैं, वो कह रहे हैं, कि पेपर लिख, याने नव जवानों के भविश्य के साथ इतना बड़ा खिलवार, वो कहते हैं, कि राजस्थान में जो पेपर लिख हुआ वो पेपर लिख में गहलोत सरकार, कॉंग्रेस के गहलोत की सरकार खुद शामिल थी, और कोई और नहीं कह रहा है, जो कॉंग्रेस के मुख्यमंत्री के कार्यालय में काम करने वाले सज्जनते, वो खेह रहे हैं, आप बताइए मेरे नव जवानों, इससे बड़ा पाप, इ तेरे देश के युवाओं के साथ नहीं हो सकता, यानि राजस्तान में आप, कॉंग्रेस का ही पेपर लीख हो गया है, यही कॉंग्रेस की सच्चाई है, इसलिए देश के युवाओं को, हमारे फॉस्ट टाइम वोटर्स को, कॉंग्रेस से बहुत सतर्क रहना है, बाई और बेनों भाजपा सरकार की पहचान ही अच्छी सडके आदुनिक रेल लाइन मेट्रो सुविदाएं कोवीड में वैक्चिन की व्यवस्ता अच्छी करोर लोगों को मुप्त राश्यान सत्तर साल से उपर के लोगों के लिए आउश्वान कार्ड हम आगरा फते पूर्शिक्री स इस पूरे खेत्र को पूरी दुनिया के निवेशक और परियटकों के लिए आकर्शक बनाने में जूटे आप याद रखेगा यह जो आयोद्या में प्रभू राम मंदिर के दर्शन के लिए आ रहा है ना लाखों लोग आ रहे हैं काशी में जो कोरिडोर बनाएं लाखों लोग आ रहे हैं आप मान के चलिए वो निकलते हैं आयोद्या आने के लिए वे निकलते हैं काशी के लिए आने के लिए लेकिन वो जुरूर आगरा करके जाते हैं और इसलिए यहां का तुरिजम तो बढ़ने ही बढ़ने वाला है आपको तो एक हाद में दो-दो है आप याद रखिएगा आपका वोट S.P.C. बगेल जी और राजकुमार चाहर जी को तो मिलेगा ही लेकिन जब आप वोट उनको देगे ना तो उनको तो मिलेगा ही लेकिन यह वोट मोदी को भी मिलेगा तो आप मोदी को वोट देंगे पक्का देंगे और इसलिए साथ मही को कुछ समाए अपने सेवक के लिए जुरुन निकालदा कितनी ही गर्मी क्यों नहों कितनी ही शादिया क्यों नहों कितने ही नीजी काम क्यों नहों लेकिन जब मैं इतनी महनत करता हूँ दिन रात महनत करता हूँ तो मतदान के दिन मेरा आप से कुछ समय मागने का हक बनता है कर नहीं बनता है मैं इतना तो मांग सकता हूँ कर नहीं मांग सकता हूँ मैं देश वाजश्यों से इतना तो मांग सकता हूँ कि आप देश के लिए एक दो गंटे निकालिए, गर्मी हो तो भी निकलिए, मतदान किजिए, मतदान कराएंगे, अच्छा मेरा एक और काम करेंगे, गर-गर जाएंगे, गर-गर जाकर के कहना, मोदी जी आये थे, आप सब को रादे रादे का हा है, पहुंचा देंगे राम राम मेरा, मेरा राम राम पहुंचा देंगे, बोलिए भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, बहुत बहुत धन्यवाद,